सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल विने बाइलोजी को ताकि आने जाए तो आज हम बात करने वाले हैं वीडियो में आस्मोर एगुलेशन के बारे में यह टर्म आपने 11-12 में बहुत बारी सुना होगा इवन आपने 12 के बाद भी एवर्ट सुना होगा और उमिद करता हूँ क कि आज आप अगर यह वीडियो देखते हैं तो आपको जो डाउट है आपका आस्मोर एगुलेशन को लेकर वो खतम हो जाए तो चली दोस्तों शुरू करते हैं हेलो दोस्तों मेरा नाम है विने और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल विने बाइलोजी दोस्तों आस्मोर एगुलेशन यानि कि आपकी बॉडी फ्लूड के अंदर आपकी बॉडी फ्लूड की जो आस्मोलारिटी होती है उस आस्मोलारिटी को मैंटेन करना ही आस्मोर एगुलेशन कहलाता है सवाल आता है what is osmolarity सो आइए जानते है osmolarity होता क्या है लेकि मान लीजिए मैंने कहा दो solution है एक solution है A और दूसरा solution है B मैंने कहा कि A solution के पास A solution has more osmolarity as compared to B solution यहाँ पे A के पास osmolarity जादा है इसका मतलब मैं यह समझूँगा इसके पास number of solute particle क्या है जादा है जबकि B के पास number of solute particle क्या है कम है जिस solution के पास जादा number of solute मिलता है उसकी जादा osmolarity होती है यानि कि osmolarity का मतलब होता है number of solute in per liter of that solvent तो per liter of solvent में कितने solute पाए जा रहे है वो कहलाता है osmolarity अगर मैं आपसे कहूं कि आपके घर में जो पाणी आता है यानि कि जो फ्रेश वाटर होता है आपके घर का उस फ्रेश वाटर के बात करूँ दूसरा जो sea water होता है जो समुद्र का पानी होता है आप मुझे बताइए दोनों में से किसकी osmolarity ज़ादा होगे दोनों में से उसकी osmolarity ज़ादा होगे जिसमें solute बहुत ज़ादा होते हैं और हम जानते है sea water में बहुत ज़ादा मातर में solute होते हैं इसलिए सी water आपका ज़्यादा osmolarity show करेगा as compared to fresh water तो हर एक fluid की अपनी एक osmolarity होती है उसका हर एक उसका अपना एक particular क्या होता है number of solute होता है मैं बात करो human blood की अगर मैं बात करता हूँ human blood की तो human blood की जो osmolarity है वो एराउंड है 290 mili osmol per liter यह unit है इसकी किसकी osmolarity की जहाँ पर हम 290 को approximately 300 यानि कि आपके blood की कितनी osmolarity है आपकी blood की osmolarity है कितनी 300 mili osmol per liter तो आपकी body का यह काम है कि अगर body fluid की आपकी osmolarity 300 है अगर 300 से जादा आपके blood में हो जाए like 400 हो गया osmolarity आपके blood की या हो गया 200 इन दोनों ही condition में body को problem होगी इसलिए body क्या करती है body किसी एक structure की एक organ के help से इसको वापिस से 300 तक लाने की कोशिश करेगी हमारी body में ऐसा कौन सा structure है जो हमारी body की osmolarity को maintain रखता है मतलब अगर आपकी body fluid का 300 osmol per liter million osmol per liter osmolarity है इस 300 को बनाए रखने के लिए इसी को maintain रखने के लिए आपकी body में जो structure है उसका नाम है kidney so kidney का काम होता है आपकी body में जो blood fruit की osmolarity पाए जा रही है इसको maintain करना अब इसको maintain करने के लिए हम क्या करते हैं अब हम next video में बात करेंगे counter current mechanism के बारे में अगर आपको यह video clear है तो आपको next time जो हम topic करेंगे वह आपको पूरा clear हो जाएगा और फिर मिलते हैं next video में जब तक के लिए जुड़े रही है और हमारे नीचे देखी description में आपको हमारे बागी other page के link मिल जाएंगे like fbk Instagram के आप वहाँ पर जाके उसको like and share करिए फिर मिलते है करेंगे रही है करेंगे वे हमारे वे मिलते है